नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Khoj Khabar कार्यक्रम। नए कालखंड में आप सबका स्वागत है। नया कालखंड प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का शब्द है जिसका इस्तेमाल इस मानसून सत्र के दौरान उन्होंने किया और आज देश को जब पहली आदिवासी राष्ट्रपति मिली, उन्होंने आज इस कालखंड का जिक्र किया। निश्चित तौर पर यह अलग कालखंड है। द्रौपदी मुर्मु देश की पहली राष्ट्रपति हैं जिनका जन्म आजादी के बाद हुआ है। द्रौपदी मुर्मु जो उड़ीसा की एक संथाल परिवार से आती हैं और जिनका बहुत गहरा ताल्लुक ब्रह्म कुमारी संस्थान से है, वह संस्थान जो देश और दुनिया में सनातनी हिंदू व्यवस्था का प्रचार प्रसार करती है, महिलाओं की आध्यात्मिक हिंदू अभिव्यक्ति को चैनलाइज करती है, जिसका जिक्र द्रौपदी मुर्मु उस समय भी करती थी, अपने एसोसिएशन को जताती थी जब वह झारखंड की राज्यपाल थीं। निश्चित तौर पर देश के लिए एक ऐतिहासिक क्षण है। एक आदिवासी महिला देश की प्रथम नागरिक बनी है और निश्चित तौर पर उनसे जो अपेक्षाएं हैं, जो चुनौतियां हैं और खास तौर से जो आदिवासी समाज से जुड़ी हुई चुनौतियां हैं, वह मुंह बाए खड़ी हुई हैं। चाहे वह फॉरेस्ट राइट एक्ट हो, आदिवासी कल्याण के लिए जो बजटीय आवंटन होता है उसके ऊपर बातचीत हो, आदिवासियों के ऊपर बढ़ते अत्याचार का मामला हो, या सबसे बड़ा सवाल जन जंगल जमीन पर उनके अधिकार को जिस तरह से जो कॉरपोरेट लूट खींच रही है, उन्हें महरूम कर रही है, इन तमाम सवालों को द्रौपदी मुर्मु किस तरह से देखेंगी, क्या उसमें कोई हस्तक्षेप कर पाएंगी, यह निश्चित तौर पर आने वाला समय बताएगा। दोस्तों, एक और बहुत अहम खबर जिस पे चर्चा इस समय बहुत सरगर्म है, इसका सीधा रिश्ता है मोदी सरकार में एक बहुत अहम मंत्री स्मृति ईरानी से और उनकी बेटी जोइश ईरानी से, जो एक रेस्टोरेंट कम बार चलाती हैं गोवा में और इस बार पर एक गैर कानूनी ढंग से लाइसेंस हासिल करने का केस बना है। Silly Soul नाम से ये जो बार चलता है, रेस्टोरेंट चलता है, उस पर हंगामा है। कांग्रेस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके देश और दुनिया के सामने कुछ तथ्य रखे और ये जो तथ्य हैं इनकी ठोस जमीन है। गोवा के एक्साइज कमिश्नर नारायण एम गड ने 21 जुलाई को इस बार को नोटिस भेजा।
और यह नोटिस गोवा के एक वकील ने जो शिकायत की उसके आधार पर भेजा गया। वकील ने बाकायदा कागजों के साथ यह साबित करने की कोशिश की कि इस बार ने जो लाइसेंस हासिल किया है दारू बेचने का, पिलाने का, वह फर्जीवाड़े के जरिए है। इसमें जिस आदमी के नाम पर यह लाइसेंस लिया गया है उनकी मौत 2021 में हो गई है। अब आप देखिए कि ये सारा का सारा मामला गोवा से उठा। गोवा जहां पर भाजपा की सरकार है, वहां के एक्साइज कमिश्नर नोटिस भेजते हैं बार को, और साथ ही साथ जो इस समय आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है वह एक ऐसा वीडियो है जो सबको बता रहा है कि स्मृति ईरानी की बेटी का सीधा रिश्ता इस बार से, इस रेस्टोरेंट से है। और मजे की बात यह है कि इस बारे में खुद स्मृति ईरानी जुलाई महीने में ही सोशल मीडिया पर खुशी भी जाहिर करती हैं कि उनकी बेटी इस तरह से चला रही है। यह वीडियो जो तकरीबन 12 मिनट का है, जिसमें उनका इंटरव्यू है जोइश ईरानी का, और उनसे पूछा गया है कि किस तरह के खाने वह परोसती हैं, किस तरह की चीज़ें वहां पे सर्व होती हैं, यह सब कुछ पब्लिक डोमेन में है। लेकिन आप देखिए कि इस पूरे मसले को जिस तरह से एक नैतिकता वाला मसला बनाया जा रहा है, जिस तरह से स्मृति ईरानी रौद्र रूप में है, वह शायद एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट मोमेंट है। यहां मैं आपका ध्यान दिलाना चाहूंगी देश के बिल्कुल सुदूर कोने की तरफ, मेघालय। मेघालय में बीजेपी नेता का एक फार्म हाउस है जहां पर देह व्यापार चलाने का आरोप लगा। पुलिस ने 6 नाबालिगों को छुड़ाया और 73 लोगों को गिरफ्तार किया। मेघालय पुलिस ने वेस्ट गारो हिल्स में बर्नार्ड एंड मारक, जो मेघालय के मध्य प्रदेश के बीजेपी के उपाध्यक्ष हैं, एक बड़ा चेहरा है भाजपा का, वहां पे जो गारो हिल्स स्वायत्त शासी जिला परिषद है उसके सदस्य भी हैं। यह पूरा का पूरा मामला उनके खिलाफ बनता है क्योंकि यह फार्म हाउस उनका है। अब आप देखिए कि यहां पर भी सरकार भाजपा की है और जब यह मामला सामने आता है तब पूरा का पूरा डिफेंस जो ये शख्स अख्तियार करते हैं वह कांग्रेस पर ठीकरा फोड़ने की कोशिश करते हैं, विपक्ष पर ठीकरा फोड़ने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि उन्हें बदनाम करने की कोशिश हो रही है। मैं यहां जो आपसे सवाल पूछना चाहती हूं वह बहुत सीधा सहज सा सवाल है।
क्या इस देश में किसी मंत्री की बेटी हो या भाजपा या किसी भी पार्टी का अध्यक्ष हो, उसका परिवार हो, उसके लिए कानून अलग ढंग से काम करेगा? क्या उनके खिलाफ जब इस तरह के भ्रष्टाचार का मामला सामने आता है तब कानून को दूसरे ढंग से काम करना चाहिए? शायद जो इन दो अहम पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव्स के रिएक्शन हैं वह तो यही बता रहे हैं। आइए जरा चर्चा करते हैं उम्र की, क्योंकि स्मृति ईरानी एक बहुत ही भावुक अपील बेटी की उम्र का हवाला देते हुए देश के सामने कह रही हैं। वह कह रही हैं कि उनकी बेटी की उम्र महज 18 साल है। यहाँ पर स्मृति जी, लोग आपसे पूछ रहे हैं, क्योंकि आप जनप्रतिनिधि हैं, कि जब दिशा रवि को किसान आंदोलन के पक्ष में टूल किट बनाने के आरोप में जेल भेजा गया था, तब उनकी उम्र कितनी थी? दिशा की उम्र भी बहुत कम थी। क्या जेल भेजने से पहले सरकार ने सोचा था कि इतनी कम उम्र की लड़की को जेल भेजा जा रहा है और बाद में वह बाइज्जत बरी भी हुई? और रोहित वेमुला को तो स्मृति ईरानी भी नहीं भूल सकती, क्योंकि उनके इंस्टीट्यूशनल मर्डर से उनका कार्यकाल सीधे सीधे जुड़ा हुआ था। रोहित वेमुला हो या पायल ताड़वी, इन जैसे जो होनहार विद्यार्थी जिन्होंने इंस्टीट्यूशनल पूरा का पूरा जो मैकेनिज्म कास्टिस्ट है, जातिवादी भेदभाव पर आधारित है, उसका शिकार होकर अपनी जान गंवाई, ये सब बहुत कम उम्र के थे। और तो और इस समय जो छात्र महाराष्ट्र के नागपुर से 1 जून से पैदल मार्च कर रहे हैं, दिल्ली आ रहे हैं, और आप देखिए कि उनकी मांग क्या है। वे सीधे-सीधे मांग कर रहे हैं कि जो पैरामिलिट्री फोर्सेस में जो स्टाफ सिलेक्शन कमेटी ने एग्जाम करवाए थे, उसमें जो लोग पास हुए हैं, जो 5000 पदों का आ, मामला है, उसमें जिस तरह से अग्निवीर आने के बाद उनका करियर खत्म हो गया है, उस पर सरकार विचार करे। आपको स्क्रीन पे जो फोटो दिखाई दे रही है, आप देखिए, ये तमाम नौजवान बहुत कम उम्र के हैं और ये अपने भविष्य की मांग को लेकर 1000 किलोमीटर से अधिक सड़क पर चल रहे हैं। क्या इनकी उम्र सरकार के लिए एक कंसर्न नहीं होनी चाहिए? सवाल बहुत सीधा-सीधा है कि जो मुद्दे हैं उन मुद्दों पर बात करने के बजाय जो भ्रष्टाचार का मामला सामने आया है, चाहे वह गोवा से हो या फिर दूसरे इलाके से, जब कनेक्शन भाजपा से होता है तब उस पर चर्चा सीधी-सीधी नहीं होती। दोस्तों, कुछ ऐसी खबरें हैं जिनके बारे में जब सच पता चलता है तब पूरा का पूरा विमर्श, पूरा का पूरा डिस्कशन ही बदल जाता है। और ठीक इस समय जो उत्तर प्रदेश के Kasganj से खबर आई है वह भी बता रही है कि किस तरह से हिंदू मुस्लिम तनाव पैदा करने के लिए जो तथाकथित लव जिहाद का पूरा एजेंडा है उसे पैदा करने के लिए किस तरह की घिनौनी हरकत हो रही है। यह सुनिए, यह पुलिसकर्मी क्या कह रहे हैं इस घटना के बारे में।
ये सर थाना गंज डुंडवारा में एक लव जिहाद का मामला आया था। ये पूरा मामला क्या है सर?
थाना डुंडवारा में एक महिला के द्वारा बलात्कार का एक तहरीर दिया गया है, जिसमें बताया गया है कि एक मुस्लिम व्यक्ति अपना हिंदू नाम रखकर उसके साथ जो है बलात्कार किया और संबंधित धाराओं में मुकदमा पंजीकृत किया गया। उसके बाद जांच की गई तो पाया गया कि उसमें उस महिला के अन्य दो साथियों अमन और आकाश के साथ मिलकर एक एक्सटॉर्शन के लिए मुकदमा करवाया गया था, जिससे कि जो भी तथ्य पाए गए उन तथ्यों के क्रम में सुसंगत धाराओं में उन दोनों आरोपी को जेल भेज दिया गया है और संबंधित महिला के खिलाफ भी आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही है।
यानी मामला बहुत साफ है, एक मुसलमान को निशाने पे लेने के लिए साजिश रची जाती है, एक हिंदू महिला को खड़ा किया जाता है और सारी की सारी झूठी कहानी रची जाती है। मान लीजिए कि अगर यह खबर, इसका यह सच हमारे आपके सामने नहीं आता तो शायद इस पूरे इलाके में दूसरे ढंग का सांप्रदायिक तनाव पैदा हो जाता। आइए अंत में चलते हैं उत्तराखंड की तरफ, जहां पर एक बहुत ही जरूरी अलग ढंग का आंदोलन चल रहा है, हेलंग बचाओ आंदोलन। और यह वीडियो आप देखिए, इस वीडियो में जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं दरअसल वे खड़े हैं घसियारी महिलाओं के पक्ष में। यहाँ पर जिस तरह का डेवलपमेंट सरकार कर रही है उससे पूरा का पूरा पर्यावरण ही नहीं, तमाम पहाड़ी महिलाओं और पुरुषों की जीवन पर जबरदस्त आघात पड़ा है। यहाँ पर महिलाएं जो अपने मवेशियों के लिए घास काट के ले जाती हैं उन्हें रोका जा रहा है। घसियारी महिलाओं के साथ बदसलूकी की गई, उनका जो घास का गट्ठर है उसे खींचकर फेंकने की कोशिश सुरक्षा कर्मियों ने की। यह सब वीडियो सामने आया और इसके बाद विरोध में लोग उतरे। और सबसे खास बात कि इस विरोध प्रदर्शन में जो उत्तराखंड की संस्कृति रही है, जो सांस्कृतिक विरासत रही है, उसकी गहरी छाप देखने को मिलती है। उत्तराखंड के जनकवि गिद्दा का मशहूर गाना उत्तराखंड मेरी मातृभूमि, आप यह गाना सुनिए। आपसे मैं लेती हूँ विदा, शुक्रिया।
उत्तराखंड मेरी मातृभूमि, उत्तराखंड मेरी मातृभूमि, मातृभूमि मेरी पीठभूमि।
मातृभूमि मेरी पितृभूमि, ओ भूमि तेरी जय जयकारा।